MAP. इस वीडियो में जो है हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस तरह से जो है वो किसी भी प्लेस को या किसी भी रीजन्स को या पार्टिकुलर स्टेट्स को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है और उससे जो है वो किस तरह से हम रिप्रेजेंट सही तरीके से तरे, करें ताकि जो है वो मार्क्स पूरी जो है वो एग्जामिनेशन में मिले। ये आपको CLASS 9th और 10th दोनों स्टूडेंट के लिए है, यानी इस वीडियो का बेनिफिट जो है वो CLASS 9th और 10th दोनों स्टूडेंट्स को मिलेगा। MAP के बारे में बेसिकली हम जैसा कि जानते हैं कि MAP जो है वो एक फ्लैट सरफेस पे ड्रॉ किया गया एक इन्फॉर्मेशन होता है जिसमें कई तरह के रिकॉर्ड्स जो है वो मेंशन होते हैं और यह किसी भी पार्टिकुलर चीज़ को जो है वो स्मॉलेस्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट कर कर दिखाया जाता है। यह जो है वो आपको डिफरेंट होता है ग्लोब से, क्योंकि ग्लोब जो होता है वो थ्री डायमेंशनल होता है और MAP जो होता है वो टू डायमेंशनल होता है। ये बेसिकली डिफरेंस है। MAP जो है वो कई तरह के होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम जो है वो Physical Map और Political Map की जो है वो बात करेंगे। जैसे कि Physical Map जो है वो जिसमें माउंटेन, प्लेट्यू, plains, rivers इन सबको रिप्रेजेंट किया जाए उसे जो है वो हम Physical Map कहते हैं। इंडिया के इस MAP को आप देख के समझ सकते हैं कि ये इंडिया का Physical Map है, क्योंकि इस MAP में जो है वो आपको इस Direction में जो है वो रिप्रेजेंट किया गया माउंटेन है। ये ग्रीन वाला पोर्शन जो है वो प्लेन का है, ये रेड वाला रेडिश टाइप का जो पोर्शन है या ब्राउन कलर का ये जो है आपको plateaus है। ये लाइनिंग जो छोटी-छोटी दिख रही है ये rivers को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें जो है वो आपको Physical चीज़ें जो है वो इंडिया के बारे में रिप्रेजेंट की गई हैं, तो ये Physical Map की कैटेगरी में आता है। एक होता है Political Map। Political Map में जो है वो इंडिया के जो है वो या किसी भी कंट्री के जो है वो उसके पॉलिटिकल बाउंड्रीज को रिप्रेजेंट किया जाता है, चाहे वो स्टेट वाइज हो या उसकी जो नाइबरिंग कंट्री से जो है बाउंड्री शेयर करती हुई हो, उसको जो है रिप्रेजेंट किया जाता है। इसमें जो है आपको कैपिटल्स, towns, कई तरह की जो है वो सड़कें और कई तरह की चीज़ों को जो है वो रिप्रेजेंट किया गया होता है। जैसे कि आप इस MAP में ही देख सकते हैं कि इसमें जो है वो इंडिया के सभी स्टेट्स और उनके कैपिटल्स की बाउंड्रीज के साथ जो है वो रिप्रेजेंट किया गया है। और भी कई तरह के towns को भी जो है वो रिप्रेजेंट किया गया है जो महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप ऑलरेडी जानते हैं कि इंडिया में जो है वो 28 स्टेट्स और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। 28 स्टेट्स और 8 यूनियन टेरिटरीज ये आपको अच्छी तरह से याद होने चाहिए, तभी जो है वो आप जाकर इसे डील कर पाएंगे या MAP के प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएंगे, अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं है। स्टेट्स का नाम याद रखने के लिए जो है वो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये जो हो गए। इसके बाद जो रिमेन पोर्शन बच गया वो आपको सेवन सिस्टर्स का बच गया। सेवन सिस्टर्स वाले पोर्शन को आप देख सकते हैं, इधर जो है वो रिप्रेजेंट किया गया है। इसमें जो है वो आपको अरुणाचल प्रदेश, आसाम, नागालैंड, मणिपुर मणिपुर और मिजोरम जैसे जो है वो, इसके साथ त्रिपुरा, मेघालय और इधर एक बच जाता है आपका सिक्किम और लास्ट में जो है वो स्टेट बच जाता है वो वेस्ट बंगाल। तो ये टोटल मिलाकर 28 स्टेट्स हो जाते हैं। एट यूनियन टेरिटरीज़ की अगर हम बात करें तो एट यूनियन टेरिटरीज़ को आप जो है यहाँ से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि बेसिकली आप देखिए यहाँ पर लक्षद्वीप एक हो गया, दूसरे नंबर पे जो है वो आपको यहाँ पर दिया गया है अंडमान निकोबार द्वीप दो, तीसरे नंबर पे जो है वो यहाँ पे पंडिचेरी नज़र आएगा या पुदुचेरी जिसको हम कहते हैं, तो <clears throat> ये पुदुचेरी हो गया। इस तीन और चौथे नंबर पे आपको इधर जो है वो दादरा एवं नगर हवेली, दादरा एवं नगर हवेली ये पहले जो और दमन और दीव ये दोनों को जो है मिलाकर एक यूनियन टेरिटरीज कर दिया गया है। पहले ये डिफरेंट होते थे, तो चार यूनियन टेरिटरीज इधर हो गए और चार जो है वो आपको नॉर्थ में पड़ते हैं। चार जो नॉर्थ में पड़ते हैं उसमें जो है वो लद्दाख हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया और यहाँ पर चंडीगढ़ हो गया और साथ में जो है वो आपको दिल्ली हो गया। तो ये मिलाकर जो है वो टोटल आठ यूनियन टेरिटरीज हो गए। इन्हीं को आपको याद रखना ज़रूरी है और यही जो है वो आपको MAP में मदद कर सकते हैं। हालांकि इसके अलावा भी कुछ और चीज़ें होती हैं जो मदद करती हैं, जैसे कि direction. Direction की बात की जाए तो direction आप जानते ही हैं कि मेजरली जो है वो चार direction होते हैं, लेकिन उनको सब डायरेक्शंस में भी जो है वो बांटा जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर नॉर्थ, साउथ, east और west, north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट, ये भी महत्वपूर्ण माना जाता है। तो ये भी आपको जानकारी होनी चाहिए। अगर direction की भी जानकारी नहीं है तो भी आप जो है वो MAP सही तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। इसके साथ साथ लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स के बारे में भी जानना होता है, जो आप CLASS 9th में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यहाँ पर हम डिटेल्स जो है वो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड्स के बारे में नहीं जाएंगे, बेसिकली आपको बता देते हैं कि जो पैरेलल लाइंस होती हैं, जो east टू वेस्ट होती हैं, इसे जो है वो लैटिट्यूड्स बोला जाता है, और जो north to south imaginary lines होती हैं उन्हें जो है वो हम लॉन्गिट्यूड्स के नाम से जानते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको किसी भी प्लेस को जो है वो आइडेंटिफाई करने में मदद करेंगे। हालांकि ओवरऑल अगर बात की जाए तो MAP और कुछ नहीं, जस्ट लाइक एक एमसीक्यू क्वेश्चन की तरह होता है। यानी अगर आप एमसीक्यू क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो MAP के प्रॉब्लम्स को आप इजीली डील कर सकते हैं। जैसे सामान्यतः एग्जाम्पल के तौर पे अगर कहा जाए कि कोई अगर कह रहा है कि represent the capital of India, तो इंडिया का कैपिटल अगर आप जानिएगा तब तो रिप्रेजेंट कीजिएगा। तो उसके लिए आपको जानना ज़रूरी होगा कि दिल्ली है तो दिल्ली जो है वो फिर अब ये जानना ज़रूरी है कि वो किस direction में लोकेटेड है, क्या लैटिट्यूड्स है, क्या लॉन्गिट्यूड्स है। अगर इतना आप नहीं जानते हैं तो कम से कम डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग भी जो है वो कुछ हेल्प ले सकते हैं। और पॉलिटिकल बाउंड्रीज़ में ऑलरेडी आपको स्टेट्स जो है वो मेंशन होते हैं, बस केवल वहाँ पे रिप्रेजेंट करना ज़रूरी होता है। इसलिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप जो है इंडिया के स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ के नेम, कैपिटल जो है वो याद रखें। अगर आपको ये चीज़ें नहीं याद रहेंगी तो MAP आपसे डील नहीं होगा, और जिन्हें याद रहेगा उन्हें MAP में जो है वो सिक्स मार्क्स के MAP में जो है वो सिक्स मार्क्स जो है वो आएगा, यानी six up to six map में एक परसेंट भी नहीं कटने का चांस होगा। दूसरी बात कि MAP के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में मुश्किल से वन या टू मिनट्स लगते हैं। आप सोचिए कि वन और टू मिनट में आप सिक्स मार्क्स के क्वेश्चंस को जो है वो सॉल्व कर देते हैं, तो ये कितना इंपॉर्टेंस हो जाता है। बाद बाकी नेक्स्ट टॉपिक में जो है वो डिटेल्स आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड चीज़ों को जो है वो बताया जाएगा।